देश को अगर आगे बढ़ाना है, नई उचाईयों पर ले जाना है, बदलते हों विश्व में हमें अपनी जगा ताकत के साथ खड़ी करनी है, तो हमारी UAPD के द्वारा इनोवेशन को जितना बल दिया जाएगा, हम दुनिया के अंदर एक ताकत के साथ खड़े रहेंगे। जब IT revolution आया, किस प्रकार चे बिश्व का भारत के पती सोचने का बढ़लाव शुरू हुआ, वरना दुनिया हमें हमेशा साथ सपेरों वाला डेश मानती थी। भारत याने साप और सपेरे की दुनिया, लेकिन जब IT revolution में जब हमारे देश के 18-20 साल के बच्चे उंगलियों पर दुनिया को एक नई दुनिया दिखाना शुरू कर दिया, तो विश्व चौकनना हो गया, कि ये क्या चीज लेकर के बच्चे बता रहें, भारत की तरफ द लेकिले, एक बार ताइवान गया था, तब तो मैं मुख्यमंत्री भी नहीं था, कई चुनाव की दुनिया से मेरा नाता नहीं था, वहां की सरकार के निमंत्रन पर गया था, तो मेरे साथ एक इंटर्पेटर था, दस दिन के मेरी वहां तूर थी, वो इंटर्पेटर मुझे बाचित के माध्यम की रूप में मेरे साथ रहता था, अब दस दिन साथ रहे तो थोड़ी परिचे हो गया, थोड़ा दोस्ती सा हो गया, तो 6-8 दिन के बाद उसने एक दिन मुझे पूछा, बोले साथ, आपको बुरा न लागे तो मुझे कुछ जानकारी चाहिए, मैंने का जरूर पूछिए, पुले आपको बुरा नहीं लगेगा न, मैंने का नहीं लगेगा, बताइजे न क्या है, ठीके साथ, फिर बाद में बाद करता हूं, संकोच वस वो भोल नहीं पाया, तो दुबारा जब हम ट्राविलिंग में साथ थे, तो मैंने फिर से निकाला, मैंने का भी तुम वो पूछ रहे थे, क्या था, बोले साथ, मुझे बड़ा संकोच होता है, मैंने का चिंता मत करो, तेरे मन में जो है, होना वाला, वो मेरी सर्व देखता रहा, फिर मैंने उसको का मुझे देख करके क्या लगता है, तो थोड़ा वो संकोच में पढ़ गया, थोड़ा सरमीन की महसूश करने लगा, बोले सुरी सुरी सर्व मैंने कुछ गलत पूछ लिया, मैंने का ऐसा नहीं भई, तुमने ठी अनकारी है, लेकिन अब हमारा थोड़ा पहले जैसा नहीं रहा है, थोड़ा डिवैल्योशन हुआ है, बोले वो कैसे, मैंने पहले हमारे जो पुर्वत थे, वो साप से खेला करते थे, हमारी जो नई पीडी है, वो माउस से खेला करती है, वो समझ गया है, कि मैं किस माउस की बात कर रहा हूँ, वो गनेजजी वाला चुहा नहीं, वो कम्पूटर वाला चुहा था, मेरा कहने का तक पर यह है, कि यह चीजे हैं, जो देश की ताकत बढ़ाती है, लेकिन कभी कभार हम सिध्धान्तों के अधार पर एकाद प्रोजेक्ट ले करके, एकाद इनोवेटिव चीज बना करके, साइद प्राइज भी जीत लेते हैं, लेकिन आज हिंदुस्तान के सामने सबसे बड़ी आवशक्ता यह हैं, और मैं सो साल पुरानी पत्ना उनिवर्सिटी, जिसने देश को बहुत कुछ दिया है, उस पवित्र धरती से, देश भर के नवजवानों को आज आवाहन करता हूँ, विद्यार्थों को आवाहन करता हूँ, फैकंटीज को आवाहन करता हूँ, उनिवर्सिटीज को आवाहन करता हूँ, कि हम हमारे आस पांज जो समस्या देखते हैं, सामान ने मानवी की जो कठिनाया देखते हैं, उसके समाधान के लिए कोई innovative way डूम सकते हैं क्या, उसके लिए कोई नई technology डूम सकते हैं क्या, उसके लिए technology सस्ती हो, सरल हो, affordable हो, user friendly हो, अगर एक बार ऐसे छोटे-छोटे projects के innovation को हम बल देंगे, वो आगे चाल करके start-up में convert होगा, हिंदुस्तान के नौजवान, start-up के माध्यम से, university के शिक्षा दिक्षा का innovation, भारत सरकार की बैंकों के मुद्रा योद्रा से banking मदद, और start-up के दिशा में कदम, आप कलपना नहीं कर सकते, आज दुनिया में हिंदुस्तान, start-up की दुनिया में चौथे नमबर पे खड़ा है, देखते ही देखते हिंदुस्तान, start-up की दुनिया में अगरिम पंक्ती में आ सकता है, और अगर वो आर्थिक विकास के एक नई दुनिया, हिंदुस्तान के हर कौने में, हर युवा के हाथ में, start-up को लेकर के कुछ करने का इरादा हो, तो कितना बड़ा परिवर्तर और प को मैं निमंत्र देता हूँ, मैं पर्टना उनिवसिटी को विशेश रुप से निमंत्र देता हूँ, क्या ये इनोवेशन को हम बड़ावा दे,